हाय एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं आपके द्वारा पूछे गए कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन के ऊपर जो कि PhD से जुड़े हुए हैं। आपने पूछा है हमारे चैनल के माध्यम से कि प्राइवेट यूनिवर्सिटी से अगर PhD करते हैं तो भविष्य में सरकारी नौकरी प्राप्त करने में समस्या होगी। आपने दूसरा क्वेश्चन पूछा है कि प्राइवेट यूनिवर्सिटी से PhD करने का डिसीजन सही है या गलत है। और आपके द्वारा एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये मिला है कि प्राइवेट यूनिवर्सिटी से अगर PhD करते हैं तो वो वैलिड होगा या नॉट वैलिड होगा। तो सबसे पहले आपके क्वेश्चन का आंसर हम देने वाले हैं कि प्राइवेट यूनिवर्सिटी से PhD करना वैलिड है या नहीं। आपको बता दें, इंडिया में जो भी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ हो गई या प्राइवेट यूनिवर्सिटी हो गई और चाहे डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ हो गई, ठीक है, इन सभी को लाइसेंस देता है रन करने के लिए यूजीसी, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन। और यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन किसके अंतर्गत रन करता है? आपके मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंतर्गत रन करता है, जो पहले एमएचआरडी के नाम से जानी जाती थी। तो अगर कोई भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी है वो PhD कराती है तो यानी कि वहाँ से PhD करना वैलिड रहेगा, ठीक है। हाँ, अगर आपको बता दें कि कोई PhD फेक है और उससे आप PhD कर लेते हैं तो आपके PhD का कोई वैल्यू नहीं निकलेगा। तो अगर आपको जानना है कि कोई यूनिवर्सिटी जो प्राइवेट है वो फेक है या लीगल है, तो इसके लिए आपको कुछ ज़्यादा परेशान नहीं होना है। यूजीसी के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, वहाँ पे प्राइवेट यूनिवर्सिटी की स्टेट वाइज लिस्ट है, उसमें जाके आप जिस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं उसकी इंफॉर्मेशन वहाँ पे ले लीजिए। अगर लिस्ट में नाम है तो ठीक है, लिस्ट में नाम नहीं है तो फेक है, वहाँ पे एडमिशन मत लीजिएगा, ठीक है। तो ये समस्या बिल्कुल नहीं आएगा कि आप प्राइवेट यूनिवर्सिटी से PhD करते हैं तो वो लीगल नहीं रहेगा, वो वैलिड नहीं रहेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं रहेगा, कोई समस्या नहीं आएगी, ठीक। अब सेकंड क्वेश्चन का आंसर इसी में आपका मिल गया आपको कि प्राइवेट यूनिवर्सिटी से अगर PhD करते हैं तो उससे भविष्य में सरकारी नौकरी प्राप्त करने में कोई समस्या नहीं होगी, क्योंकि गवर्नमेंट के द्वारा ही मान्यता प्राप्त है। कोई प्राइवेट यूनिवर्सिटी से अगर आप PhD करते हैं तो वो PhD गवर्नमेंट के द्वारा ही मान्यता प्राप्त है, ठीक, तो वो लीगल है, कोई दिक्कत नहीं होगी। आपको सरकारी नौकरी में कोई काट नहीं सकता है अगर आप मिनिमम एलिजिबिलिटी के साथ अप्लाई करते हैं PhD के डिग्री के साथ ही, ठीक है, तो कोई समस्या नहीं होगी। अब बात करते हैं कि प्राइवेट यूनिवर्सिटी से PhD करने का डिसीजन सही है या गलत है, इसके ऊपर बात करते हैं और ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो देखिए, प्राइवेट यूनिवर्सिटी से PhD करने का डिसीजन सही है या गलत है ये आपके ऊपर निर्भर करता है। कैसे? आपको बता दें, अगर गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में आप PhD करा लेते हैं, PhD में एडमिशन ले लेते हैं, सबसे पहले PhD में एडमिशन ले लेते हैं, तो आपका फ़ी जो रहता है वो कम लगता है। अगर स्टेट यूनिवर्सिटी है या सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, गवर्नमेंट के अंतर्गत रन करती है, ठीक है, तो वो आपका देखा जाए 25 से तीस हज़ार के, ठीक है, वार्षिक फीस पे एडमिशन ले लेती है, ठीक, जिसमें कोर्स वर्क भी इंक्लूड होता है और अगले वर्ष जाके ये फीस और सस्ती हो जाती है, मतलब और भी इसका फ़ी का देखा जाए आपका रुपया जो पैसा है वो कम कर दिया जाता है, फ़ी कम हो जाती है। अब बात किया जाए कि अगर आप प्राइवेट यूनिवर्सिटी से PhD करते हैं तो इसमें आपको बता दें कि यहाँ पे फ़ी ज़्यादा होती है, ठीक, PhD का फ़ी ज़्यादा हो जाता है। अगर बात करें गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी का PhD के ड्यूरेशन, तो दोनों प्राइवेट यूनिवर्सिटी का और गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी के PhD के कोर्स अवधि बराबर है, ठीक है। लेकिन अगर कहा जाए कि मिनिमम थ्री ईयर तो होता ही है, लेकिन गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से अगर आप PhD करते हैं तो थ्री ईयर में PhD कंप्लीट होना असंभव हो जाता है, बड़ा कठिन हो जाता है। लेकिन प्राइवेट यूनिवर्सिटी से अगर PhD आप करते हैं तो थ्री ईयर में आप PhD कंप्लीट कर सकते हैं अगर आप एक्टिव हैं और आपके जो देखा जाए गाइड एक्टिव हैं तो, ठीक है। बहुत लोग ऐसे क्वालिफाई करते हुए हमने देखा है, PhD कोर्स वर्क पूरा करते हुए हमने देखा है, कोर्स पूरा करते हुए और उनको उपाधि प्राप्त करते हुए हमने देखा है। तो ये आपका देखा जाए फ़ायदा है। और थोड़ा सा परेशानी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में यह है कि तीन वर्ष में पूरा करने नहीं देते हैं आपके गाइड, आपका कम से कम देखा जाए पाँच वर्ष के आसपास का अवधि लेते हैं, कहीं कहीं पाँच से सात साल का भी समय ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे समय का फ़ायदा रहता है प्राइवेट यूनिवर्सिटी में कि जल्दी हो जाता है, और गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में देखा जाए थोड़ा बहुत टाइम टेकिंग हो जाता है आपका देखा जाए फाइनल होने में PhD. तो हाँ, प्राइवेट यूनिवर्सिटी में फ़ी महँगा है और गवर्नमेंट में देखा जाए फ़ी सस्ता है, ये चीज़ें हो गई। तो यहाँ से अगर आप देखा जाए आपके पास पैसे हैं, ठीक है, अगर टाइम है तो आप लोग देखा जाए प्राइवेट की तरफ जा सकते हैं, लेकिन अगर आपको गवर्नमेंट मिले तो गवर्नमेंट से करिए। हाँ, देखा जाए रेपुटेशन की बात करें तो टीएचई का जो रैंकिंग आता है या क्यूएस का वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग आता है, अगर इसके अंतर्गत आने वाली कोई यूनिवर्सिटी हो गई, ठीक है, इसके 500 या 100 के लिस्ट में, ठीक है, कोई यूनिवर्सिटी है वर्ल्ड के, अगर वहाँ से PhD करते हैं तो इससे क्या होगा, भविष्य में कहीं पे आप जाते हैं तो आपके PhD का रेपुटेशन ज़्यादा रहेगा, देखा जाए सामान्य यूनिवर्सिटी से अगर आप PhD किए रहेंगे तो कहीं इंटरव्यू में आप जाएंगे तो भाई आपको थोड़ा सा वेटेज मिल जाएगा। लेकिन हाँ, ये कहा जाए कि नौकरी नहीं दिया जाएगा गवर्नमेंट में, ऐसा कुछ नहीं समस्या होगी, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपकी हो गई कि अगर प्राइवेट यूनिवर्सिटी करते हैं तो क्या बेनिफिट है और गवर्नमेंट से करते हैं तो क्या बेनिफिट है, ठीक। तो डिसीजन आपके ऊपर है, अगर आपके पास पैसे हैं, टाइम है तो आप ले सकते हैं प्राइवेट में। अगर पैसे देखा जाए कि समस्या है तो देखिए आप मेहनत करिए और अच्छे तरीके से गवर्नमेंट की तरफ जाइए, और गवर्नमेंट की तरफ से आप करते हैं तो भाई गवर्नमेंट का यूनिवर्सिटी तो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी ही होती है, आपसे पैसे कम लेगी।
तो ये चीज़ें हो गई। साथ में आपको बता दें, अगर आप लोग जेआरएफ हैं, जूनियर रिसर्च फेलोशिप कर, का एग्जाम क्वालिफाई किए हैं, तो चाहे गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट हो, दोनों यूनिवर्सिटी में अगर आप Ph.D करते हैं तो आपको फेलोशिप मिलता है। फेलोशिप की परेशानी कहीं नहीं होगी कि अगर आपको गवर्नमेंट में Ph.D लेंगे तभी आपका जेआरएफ का फेलोशिप मिलेगा, नहीं, प्राइवेट में से भी अगर आप Ph.D करते हैं तो और जेआरएफ हैं तो फेलोशिप आपको मिलेगा, ये भी समस्या नहीं होने वाली है। ओके, लेकिन देखा जाए फी का सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट हो जाता है कि सरकारी से करेंगे फी कम लगेगा, गवर्नमेंट से, प्राइवेट से करेंगे फी ज़्यादा लगने वाली है, ये चीज़ जान लीजिए। ओके, तो आज की वीडियो में इतना ही। इससे जुड़ा कोई भी आपको क्वेश्चन एक्स्ट्रा पूछना पूछ सकते हैं, और जब तक नेक्स्ट वीडियो नहीं लाते हैं, thanks for watching educational channel, और आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो।